नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक और नई वीडियो में, जिसमें आज की वीडियो में हम बात करेंगे 300 सीसी सेगमेंट की बाइक के सर्विस कॉस्ट के बारे में। जैसा कि आप सभी को पता है कि अभी कोरोना का सेकेंड स्टेज स्टार्ट हो चुका है तो प्लीज़ आप लोगों से अनुरोध है कि अगर आप घर से बाहर निकलते हैं तो मास्क और हैंड सैनिटाइजर ज़रूर अपने साथ रखें। बिना मास्क का आप बाहर बिल्कुल भी ना निकले और सोशल डिस्टेंसिंग का ज़रूर से पालन करें, यानी कि सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करके ज़रूर से रखें। ये वीडियो देखा जाए तो मैं बहुत पहले से सोच रहा था बनाने की, क्योंकि आप लोगों को जानना ज़रूरी है कि जो आप बाइक ले रहे हैं उसकी सर्विस कॉस्ट क्या रहने वाली है, आपकी जेब में भारी पड़ेगी या फिर हल्की रहेगी। तो ये वीडियो मैं बहुत पहले से सोच रहा था, तो आज ये वीडियो मैं आप लोगों के लिए लेकर आ चुका हूँ। तो सबसे पहले मैं आपको एक चीज़ क्लियर कर देता हूँ कि इस वीडियो में मैं सिर्फ service, oil, general checkup, chain lube वगैरह जैसी चीज़ों को इंक्लूड कर रहा हूँ। अदर कोई भी इसमें चीज़ें इंक्लूडेड नहीं रहेगी, जैसे कि क्लच प्लेट, चैन, वायरिंग वगैरह, ये सारी चीज़ें इसमें इंक्लूडेड नहीं है। तो कमेंट में आप ये मत कहना कि आपने ये जो मतलब प्राइस बताई है ये तो बहुत ही कम है। तो यहाँ पर मैं ये सारी चीज़ें पहले से क्लियर कर दे रहा हूँ। तो यहाँ पर सिर्फ सर्विस मतलब जो ऑयल वगैरह जो चेंज होता है उसी के बारे में हम बात करने वाले हैं। और यहाँ पर एक चीज़ मैं और आपको बता दूं कि हम यहाँ पर 30,000 किलोमीटर तक की मतलब सर्विस कॉस्ट को देखेंगे, क्योंकि मेरे ख्याल से 30,000 किलोमीटर बहुत ही इनफ है। उसके बाद तो मेरे ख्याल से कोई भी सर्विस सेंटर पर यानी शोरूम पर गाड़ी तो लेके जाता नहीं है सर्विस कराने, वो लोकल मार्केट में ही बाइक की सर्विस वगैरह करा के अपने पैसे को थोड़ा सा मतलब जो खर्चा है वो थोड़ा सा बचा लेते हैं। तो 30,000 किलोमीटर तक की सर्विस कॉस्ट को देखते हैं आज की वीडियो में कि आप कितना मतलब खर्चा करते हैं 30,000 किलोमीटर पर अपनी बाइक में। एक और चीज़ मैं यहाँ पर क्लियर कर देता हूँ कि बाहर की सर्विस कॉस्ट और शोरूम की जो सर्विस कॉस्ट होती है उसमें ज़मीन आसमान का फ़र्क रहता है, तो उसके लिए भी कमेंट बिल्कुल भी ना करें। ये सारी चीज़ें मैं पहले से इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि फिर बहुत सारे लोगों को फिर कन्फ्यूजन हो जाता है, फिर वो कमेंट करके मतलब फूल बरसाने लगते हैं कि भैया ये सारी चीज़ें गलत हैं, आप कैसे बता रहे हो करके। तो ये सारी चीज़ें मैं पहले से क्लियर कर देता हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को। तो सबसे पहले स्टार्ट करेंगे सबसे ज़्यादा सर्विस कॉस्ट वाली बाइक से, और उसके बाद फिर बात करेंगे सबसे लास्ट में सबसे कम सर्विस कॉस्ट वाली बाइक के बारे में। तो पहले नंबर पर आती है BMW की 310 सीरीज, जिसमें जी थ्री टेन आर और जी एस थ्री टेन आती है। इंडिया में BMW की ये दोनों बाइक काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है और सबसे स्मॉल इंजन कैपेसिटी बाइक भी है जो कि BMW की तरफ से ऑफर की जाती है। हालांकि कंपनी इन दोनों ही बाइक्स में आपको फ्री सर्विस बिल्कुल भी नहीं देती है, सारे जो सर्विस आते हैं इसमें पेड आते हैं, यानी कि हर सर्विस में आपको लेबर चार्ज पे करना ही पड़ेगा। भले ही ये मोटरसाइकिल 310 सीसी की है, लेकिन जो इसकी सर्विस कॉस्ट है वो किसी इंडियन 5 सीटर छोटी कार से भी ज़्यादा है। तीन साल और तीस हज़ार किलोमीटर तक आप इस बाइक में करीब तीस हज़ार से चौंतीस हज़ार यानी thirty thousand to thirty four thousand rupees तक खर्चा कर देते हैं इसकी सर्विस कॉस्ट पर, जो कि देखा जाए काफ़ी ज़्यादा है। बात करें इसके वारंटी के बारे में, तो इसमें कंपनी आपको 3 ईयर अनलिमिटेड किलोमीटर की वारंटी मिल जाती है, जिसको आप 2 ईयर और एक्सटेंड करा सकते हैं। तो यहाँ पर ये चीज़ आप देख सकते हैं कि BMW की बाइक भले ही सस्ती है, लेकिन जो सर्विस कॉस्ट है वो ज़्यादा है। अब इसको चलाने वाले इतना भी खर्चा नहीं करेंगे तो यार क्या मतलब का। बात करते हैं दूसरे नंबर के मोटरसाइकिल के बारे में, तो दूसरे नंबर पर आती है टीवीएस की अपाचे आर आर थ्री टेन।
देखा जाए तो इंजन भले इसमें BMW का शेयर हुआ है, लेकिन आपको ये जानकर हैरानी होगी जो इसकी सर्विस कॉस्ट है वो BMW से काफ़ी ज़्यादा कम है। इस बाइक के साथ आपको थ्री फ्री सर्विस भी मिल जाती है कंपनी की तरफ से, जिसकी वजह से इसमें जो लेबर चार्ज है और बाइक स्कैन वॉशिंग वगैरह के जो पैसे हैं वो बिल्कुल भी नहीं लगते हैं। तो इसकी वजह से जो आपकी जो सर्विस कॉस्ट है वो थोड़ी सी कम हो जाती है। तो करीब तीन साल तीस हज़ार किलोमीटर चलाने के बाद इस बाइक में आप ट्वेंटी फोर थाउजेंड रुपीज़ यानी चौबीस हज़ार रुपये खर्चा कर देते हैं इसकी सर्विस कॉस्ट पर, जो कि देखा जाए BMW से थोड़ी सी तो कम ही है। इसमें कंपनी आपको five year sixty thousand kilometre की वारंटी भी दे देती है। बढ़ते तीसरे नंबर के मोटरसाइकिल की ओर, तो तीसरे नंबर पर आती है रॉयल एनफील्ड classic 350। इस बाइक की फ़ैन बेस इतनी अच्छी है कि मार्केट में लोग खरीदने से पहले गूगल या फिर रिव्यू नहीं देखते हैं, बस पेमेंट किया और घर लेकर आ गए। आज की डेट में अगर आप देखते हैं तो दो से तीन महीने का वेटिंग चल रहा है और कहीं-कहीं तो चार से पाँच महीने का भी वेटिंग चल रहा है, लेकिन लोग आज भी इसका इंतज़ार कर रहे हैं इसको लेने के लिए। तो चलिए बात कर लेते हैं इसके सर्विस कॉस्ट के बारे में। तो तीन साल थर्टी थाउजेंड किलोमीटर चलाने के बाद इसके सर्विस पर आप सेवनटीन थाउजेंड यानी सत्रह हज़ार रुपये खर्च कर देते हैं। इसमें कंपनी की तरफ से आपको थ्री फ्री सर्विस भी मिल जाती है। इसके वारंटी के बारे में बात करें तो इसमें आपको थ्री ईयर की वारंटी मिल जाती है। थ्री ईयर रोड असिस्टेंस भी आप ले सकते हैं और इसकी वारंटी आप इसमें एक्सटेंड भी करा सकते हैं। बढ़ते हैं चौथे नंबर की मोटरसाइकिल की ओर, तो चौथे नंबर पर आती है होंडा की मोटरसाइकिल, जो कि है Honda C B three fifty Highness और R S three fifty. Honda Indian market में क्रूजर मोटरसाइकिल को लेकर उतना ज़्यादा सीरियस नहीं था। एक साल पहले तक ये सिर्फ कम्यूटर एंड स्कूटर पर जी जान से मेहनत कर रहे थे, यानी इनकी डिक्शनरी में क्रूजर मोटरसाइकिल बिल्कुल भी नहीं थी। लेकिन 30 सितंबर 2020 में होंडा ने C B three fifty Highness को लॉन्च कर दिया। देखा जाए तो ये बाइक रेगुलर शोरूम यानी जो होंडा की जो रेगुलर शोरूम थी जहां पर स्कूटर और बाइक्स मिलते थे, वहां पर ये बाइक बिल्कुल भी नहीं मिलती थी। इसके लिए होंडा ने एक अलग से शोरूम बनाया था जिसको नाम दिया गया सिल्वर विंग। बहुत सारे लोगों को पता होगा कि होंडा अपनी बाइक को थ्री कैटेगरी में सेल करते हैं इंडिया में, जिसमें रेड विंग, सिल्वर विंग और एक आता है गोल्ड विंग। अब बात उठी गई है तो इसके बारे में भी थोड़ा सा डिस्कशन कर ही लेते हैं। तो रेड विंग में अगर आप जाते हैं तो रेड विंग में आपको जो इनके जो रेगुलर जो कम्यूटर और स्कूटर होते हैं ये आपको वहाँ पर देखने को मिल जाते हैं। सिल्वर विंग देखा जाए तो एक स्टेप ऊपर है, यानी कि प्रीमियम बाइक की ओर। यहीं पर आपको Honda C B three fifty Highness और आर एस थ्री फिफ्टी देखने को मिल जाती है। और गोल्ड विंग तो आपको पता होगा कि गोल्ड विंग में आपको सिर्फ सुपर बाइक देखने को मिल जाती है। Three year thirty thousand kilometre यानी तीन साल तीस हज़ार किलोमीटर चलाने के बाद आप इसकी सर्विस कॉस्ट पर चौदह हज़ार रुपये यानी फोर्टीन थाउजेंड रुपये खर्च कर देते हैं। इसमें भी देखा जाए तो होंडा की तरफ से आपको थ्री फ्री सर्विस मिल जाती है। वारंटी की बात करें तो इसमें आपको थ्री प्लस थ्री ईयर की होंडा शील्ड वारंटी मिल जाती है। पांचवें नंबर पर आती है बेनेली की पहली बी एस सिक्स मोटरसाइकिल, जो कि है बेनेली इम्प्रियाले फोर हंड्रेड। देखा जाए तो इसका नाम बस 400 है, लेकिन जो इंजन कैपेसिटी है वो बिलो 400 है, यानी 300 सीसी सेगमेंट में आ जाती है।
आप लोगों ने ज़्यादातर बेनेली की super bike, cruiser, touring bike को ही देखा होगा, लेकिन इम्पीरियाले 400 बेनेली की सबसे स्मॉल इंजन कैपेसिटी बाइक है इंडिया में। जब ये इंडियन मार्केट में आई थी तो उस टाइम इसको डायरेक्ट कॉम्पेट किया जा रहा था, वो भी classic 350 से। कंपनी का कहना था कि जो इसमें वाइब्रेशन है वो आपको classic 350 से कम देखने को मिल जाता है, लेकिन जब यार बहुत सारे लोगों ने बाइक चलाया, अपना फीडबैक दिया, तो बहुत सारे लोगों ने ये कंप्लेन किया इसमें जो वाइब्रेशन है वो लगभग लगभग सेम है classic 350 जैसा। बेनेली को यहाँ पर थोड़ा सा नेगेटिव साइड में भी देखा जा रहा था, क्योंकि ये चाइनीज़ मोटरसाइकिल ब्रांड है और उस टाइम कोविड की सिचुएशन आ गई थी, जिसकी वजह से लोग इसको नेगेटिव साइड में भी देख रहे थे। तो तीस हज़ार किलोमीटर चलाने के बाद आप इसकी सर्विस कॉस्ट पर लगभग लगभग तेरह हज़ार रुपये यानी थर्टीन थाउजेंड रुपीज़ खर्च कर देते हैं, वो भी इसकी सर्विस पर। इसमें बेनेली की तरफ से आपको फाइव फ्री सर्विस भी मिल जाती है। इसके वारंटी की बात करें तो इसमें आपको थ्री ईयर की वारंटी मिल जाती है और इसमें टू ईयर कॉम्प्लीमेंट्री सर्विस भी मिल जाती है। छठवें नंबर पर आती है the most popular motorcycle in India, जो कि कईयों की ड्रीम बाइक भी है। अगर आपकी भी ये ड्रीम बाइक है तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और वो है KTM की duke 390। KTM Duke 390 sport naked street fighter bike है। भले ये बाइक प्राइस में अफोर्डेबल तो नहीं है, लेकिन इसकी जो प्राइस है वो इतनी ज़्यादा है कि आप थोड़े पैसे और लगाकर सेकेंड हैंड अच्छी कंडीशन में सुपर बाइक भी ले सकते हैं। ये मैं नहीं बोल रहा, ये आप ही लोगों के शब्द है, आप लोगों का कहना है कि ये चीज़ आप कर सकते हैं, मतलब सेकेंड ऑप्शन में। तो चलिए बात कर लेते हैं इसकी सर्विस कॉस्ट के बारे में। तो तीस हज़ार किलोमीटर यानी थर्टी थाउजेंड किलोमीटर चलाने के बाद आप इसकी सर्विस कॉस्ट पर करीब इलेवन थाउजेंड रुपीज़ यानी ग्यारह हज़ार रुपये खर्च कर देते हैं, वो भी इसकी सर्विस कॉस्ट पर। देखा जाए तो ये थ्री नाइन्टी सीसी के हिसाब से काफ़ी कम है, BMW से यार बहुत ही ज़्यादा कम है। देखा जाए तो अगर उसको कंपेयर करें BMW से तो यहाँ पर जो प्राइस है वो बहुत ही ज़्यादा कम है। इसमें आपको KTM की तरफ से थ्री फ्री सर्विस भी मिल जाती है। वारंटी की बात करें तो इसमें आपको two year thirty thousand kilometre की वारंटी मिल जाती है, जिसको आप और एक्सटेंड करा सकते हो। बात करते हैं सातवें नंबर के मोटरसाइकिल के बारे में, तो सातवें नंबर पर वापस आ जाती है रॉयल एनफील्ड की मोटरसाइकिल, जो कि हाल फिलहाल में लॉन्च हुई थी, और वो है मीटियोर 350। देखा जाए तो ये bike Honda Highness C B three fifty के कंपटीशन में निकाला गया था, लेकिन तब तक Honda Highness C B three fifty ने मार्केट में काफ़ी अच्छी पकड़ यानी रीच बना ली थी। सर्विस कॉस्ट के मामले में देखा जाए तो ये C B three fifty Highness से कम है। Three year thirty thousand kilometre यानी तीन साल तीस हज़ार किलोमीटर चलाने के बाद आप इसकी सर्विस कॉस्ट पर करीब दस हज़ार पाँच सौ यानी टेन थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज़ खर्च कर देते हैं। इसमें आपको कंपनी की तरफ से थ्री फ्री सर्विस भी मिल जाती है। वारंटी के बारे में बात करें तो इसमें आपको two year thirty thousand kilometre की वारंटी भी मिल जाती है, जिसको आप और एक्सटेंड करा सकते हो। आठवें नंबर की मोटरसाइकिल के बारे में बात करें तो आठवें नंबर पर आती है जावा की मोटरसाइकिल, जो कि है jawa 42। मार्केट में देखा जाए तो जावा के मोटरसाइकिल का क्रेज़ उतना ज़्यादा भी अच्छा खासा नहीं है, कारण शायद इसका बेसिक सा डिज़ाइन है, जहां हर कंपनी कुछ ना कुछ नया मार्केट में लेकर आ रही है, वहीं जावा इन सभी चीज़ों में अभी भी पीछे है।
बड़े दिनों के बाद तो अभी हाल फ़िलहाल में जावा ने एक मोटरसाइकिल लॉन्च की थी, जो कि है jawa 42 2.1, जिसको थोड़ा सा मतलब नया डिज़ाइन दिया गया था। देखा जाए तो अगर इतना टाइम लगाएँगे तो मार्केट में जो लोग हैं वो थोड़ा सा इधर उधर निकल ही जाते हैं, मतलब उनको नया नया मतलब जो टेस्ट है चाहिए ही चाहिए होता है कि जब तक अगर मार्केट में अगर आप नया प्रोडक्ट नहीं लॉन्च करोगे तब तक आप अपनी जो मार्केट में क्रेज़ है वो बिल्कुल भी नहीं बना सकते हो। आपके हिसाब से क्या कारण है जिसकी वजह से जो जावा के मोटरसाइकिल है वो कम दिखते हैं, आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो करीब थ्री ईयर थर्टी थाउजेंड किलोमीटर यानी तीन साल तीस हज़ार किलोमीटर चलाने के बाद आप इसकी सर्विस कॉस्ट पर करीब दस हज़ार रुपये यानी टेन थाउजेंड रुपीज़ खर्च कर देते वो भी इसकी सर्विस पर। इसमें आपको कंपनी की तरफ से थ्री फ्री सर्विस भी मिल जाती है। नौवें नंबर की मोटरसाइकिल के बारे में बात करें तो नौवें नंबर पर आ जाती है वापस से जावा की मोटरसाइकिल, जो कि है जावा पेराक। इंडियन मार्केट में सिंगल सीटर मोटरसाइकिल की जब बात होती है तो जावा पेराक का नाम सबसे पहले आ जाता है, क्योंकि कंपनी इसको बनाती ही सिंगल सीटर है, यानी जब ये बनकर आती है तो ये पहले से ही सिंगल सीटर होती है, बाद में ऐसा नहीं है कि इसको सिंगल सीटर कर दिया जाता है। सर्विस कॉस्ट की बात करें तो इसकी भी सर्विस कॉस्ट लगभग लगभग सेम है jawa 42 जैसे, यानी तीन साल तीस हज़ार किलोमीटर, थ्री ईयर थर्टी थाउजेंड किलोमीटर चलाने के बाद आप इसकी सर्विस कॉस्ट पर करीब टेन थाउजेंड रुपीज़ यानी दस हज़ार रुपये खर्च कर देते हैं, वो भी इसकी सर्विस पर। इसमें भी आपको कंपनी की तरफ से थ्री फ्री सर्विस मिल जाती है। बात करते हैं सबसे कम सर्विस कॉस्ट वाली बाइक के बारे में, जो कि है टेंथ पोजीशन पर, जिसका आप सभी को इंतजार था, और वो है बजाज की मोटरसाइकिल, वो है डोमिनार 400। हालांकि इंजन इसमें duke 390 वाला ही शेयर हुआ है, लेकिन जो सर्विस कॉस्ट है वो बाकियों के मुकाबले काफ़ी ज़्यादा कम है। थ्री या थर्टी थाउजेंड किलोमीटर, तीन साल तीस हज़ार किलोमीटर चलाने के बाद आप इसकी सर्विस पर करीब नौ हज़ार रुपये यानी नाइन थाउजेंड रुपीज़ खर्च कर देते हैं, वो भी इसकी सर्विस पर। बात करें इसके वारंटी के बारे में तो इसमें आपको five year seventy five thousand kilometre की वारंटी मिल जाती है। इसमें आपको थ्री फ्री सर्विस भी मिल जाती है, जो कि आपको बजाज की तरफ से दी जाती है। तो ये है 300cc कैटेगरी की बाइक और उसके सर्विस कॉस्ट। बाकी आपकी क्या राय है इन सभी बाइक को लेकर, आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अभी वीडियो थोड़ी सी लेट आ रही है, उसके लिए मैं सॉरी बोलना चाहूँगा, क्योंकि आप सभी को पता है कि अभी लॉकडाउन का सिचुएशन लगी हुई है हमारे स्टेट में, तो इस वजह से बाहर अपन निकल नहीं सकते, वीडियो वगैरह शूट नहीं कर सकते। तो ट्राई करूँगा कि जो वीडियो है मैं एक दिन के बाद यानी एक दिन का गैप ले लेके अपलोड करने की कोशिश करूँगा और कुछ ऐसे ही टाइप के आपको कॉन्टेंट देने की कोशिश करूँगा। आप लोगों के जो पुराने कमेंट है उसको मैं देख देख कर ये सारे वीडियोज़ अब बनाना स्टार्ट कर रहा हूँ, जो कि आप लोगों ने बहुत पहले कमेंट किया था। मतलब क्या करें यार, मतलब पहले क्या था, बहुत सारा काम था, मतलब गाड़ी वगैरह बहुत सारी मिल जा रही थी, तो इस वजह से अपन वीडियोस ये वाली बना नहीं पा रहे थे। लेकिन अगर आपके भी मन में अगर कुछ ऐसी मतलब वीडियो का टॉपिक है तो वो भी आप हमें कमेंट करके बताइए कि हाँ भाई आप इस टॉपिक पर वीडियो बनाओ, तो मैं ट्राई करूँगा कि जल्दी से जल्दी वो वीडियो मैं अपलोड करने की कोशिश करूँगा। और आप हमें इंस्टाग्राम, फेसबुक पे भी फॉलो कर सकते हैं, आईडीज यहाँ पे फ्लैश हो रही है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा। सो गाइस मिलते हैं फिर नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए be attentive, be smart, always wear helmet, ride safe. जय हिंद, बाय बाय दोस्तों।